Welcome. तो आपका स्वागत है इस यूट्यूब चैनल पे। तो हम लोग इस वीडियो में देखेंगे क्लास ट्वेल्थ का, क्लास ट्वेल्थ आर्ट्स का Model Paper 2021 jac board के द्वारा रिलीज किया गया है, history का solution. ये सेट टू है और ये वीडियो का पार्ट फोर है, ठीक है। तीन पार्ट हम लोग देख चुके हैं, अगर आप नहीं देखे हैं तो चैनल के ऊपर जाइए, वहाँ से जाके आप देखिए। तो इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर छप्पन से स्टार्ट करेंगे, क्योंकि एक से लेकर पचपन तक हम लोग देख लिए हैं। अब छप्पन से है तो छप्पन से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर छप्पन पे चलते हैं और वीडियो को बिना विलंब किए स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन छप्पन आपका आ गया, जो लॉन्ग क्वेश्चन आंसर है, ठीक है, आपका लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन। तो चलिए क्वेश्चन छप्पन है कि यहाँ पे मोहनजोदाड़ो के नगर निर्माण योजना की प्रमुख विशिष्टताओं का उल्लेख करें, ठीक है। तो चलिए हम लोग solution देखते हैं। solution के ऊपर जाने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर चैनल पे आप न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को दबा भी लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं। क्वेश्चन है कि मोहनजोदाड़ो की खुदाई के बाद जो आंसर है देखिए, ठीक है, मोहनजोदाड़ो की खुदाई के बाद पूर्व तथा पूर्व के बाद पूर्व तथा पश्चिम में दो टीले मिले। जब मोहनजोदाड़ो की खुदाई किया गया तो क्या हुआ कि पूर्व में और पश्चिम में दो टीले मिले, ठीक है। पूर्वी टीले पर नगर तथा पश्चिमी टीले पर दुर्ग स्थित था, ठीक है। ये दुर्ग में परिवार, प्रकार, द्वार, अटालक जिसको बुर्ज भी कहते हैं, ठीक है, ये अटालक बुर्ज या टावर जिसको आप कहते हैं ये, ठीक है, राजमार्ग, प्रासाद, कोष्ठगार, सभा एवं जलाशय आदि वस्तु के सभी तत्व मिले हैं। जब मोहनजोदाड़ो की खुदाई की गई और उस टीले की जब खुदाई किया गया तो उसमें से आप ये सभी चीज़ मिला है, ठीक है। प्रत्येक नगर, चलिए थोड़ा ऊपर बढ़ा लेते हैं हम लोग, हाँ आगे, प्रत्येक नगर में दुर्ग के बाहर निचले स्तर पर ईंटों के मकान वाला नगर बसा था, ठीक है, जहाँ सामान्य लोग रहते थे।
नगरों के दुर्ग ऊंची और चौड़ी प्राचियों, या जिसको चार दीवारी कहते हैं आप, ठीक है, प्राचियों से घिरे थे। प्राचियों में बुर्ज तथा मुख्य दिशाओं में द्वार बनाए थे। जो प्राची थे, चार दीवारी, ठीक है, इसमें से बुर्ज था और आपका द्वार भी था, ठीक है। इसका निर्माण एक सुनिश्चित योजना के आधार पर किया गया था और जो इसका जो निर्माण किया गया था एक सोचा समझा के आधार पर किया गया था, सोच समझ के तरीके के आधार पर किया गया था, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं। पहला है आपका सड़क व्यवस्था। जब मोहनजोदाड़ो की एक प्रमुख विशेषता है उसकी सड़क। यहाँ की मुख्य सड़क 9.5 मीटर, 9.15 मीटर माफ़ कीजिएगा, मीटर चौड़ी थी। अन्य सड़कें की चौड़ाई भी 2.75 से लेकर 3.66 मीटर तक थी, ठीक है। जो मोहनजोदाड़ो की खुदाई किया गया तो वहाँ पे जो सड़क थी, सड़क की व्यवस्था सोची समझी व्यवस्था थी। जो सड़क की मुख्य सड़क की लंबाई चौड़ाई 9.15 मीटर और जो गली कूचे जिसको हम लोग कहते हैं उनकी 2.75 से लेकर 3.66 मीटर तक थी, ठीक है। चलिए पॉइंट नंबर इसी में टू दिया हुआ है कि जल निकास प्रणाली। जल निकास प्रणाली मोहनजोदाड़ो के नगर नियोजन की एक और प्रमुख विशेषता यह यहाँ की प्रभावशाली जल निकास प्रणाली थी और वहाँ पे जल निकालने की एक अच्छी प्रणाली बना हुआ था, ठीक है। नाली यहाँ पे देखने के लिए हम लोगों को मिला जब मोहनजोदाड़ो की खुदाई की गई तो। तीसरा है कि स्नानगार, और वहाँ पे स्नानगार की व्यवस्था की गई थी, अनान अनानगार, ठीक है। और यहाँ के ईंटें जो है, बड़ी ईंट का आकार जो था वो इक्यावन पॉइंट चार तीन गुने छब्बीस पॉइंट दो सात गुने छः पॉइंट तीन पाँच गुने। जैसे में देखिए आप ईंट आपका इस प्रकार का रहता है, ठीक है, ईंट का आकार इसी तरह से बिस्किट का रहता है ना। तो कह रहा है कि इसका जो है इक्यावन पॉइंट चार तीन था, एक जो चौड़ाई है आपका छब्बीस पॉइंट दो सात था, और ये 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 जो है आपका इसका भी दिया हुआ था कितना था, छः पॉइंट तीन पाँच, ठीक है। इस प्रकार के वहाँ ईंट देखने के लिए मिला। और सामान्य ईंट की जो जो यहाँ पे आकार था वो इस प्रकार से था कि सत्ताईस पॉइंट नौ चार गुने तेरह पॉइंट नौ सात गुने छः पॉइंट तीन पाँच सेंटीमीटर था, ठीक है। तो उम्मीद है कि क्वेश्चन नंबर वन जो मोहनजोदाड़ो था वो आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर संतावन कि जमींदार कौन थे और मुगल काल में इसकी भूमिका क्या थी। तो चलिए हम लोग देखते हैं जमींदार कौन थे, मुगल काल में इनकी क्या भूमिका थी।
भारत में मुगल कालीन समाज तीन वर्गों में बटा हुआ था, उच्च वर्ग, मध्य वर्ग और निम्न वर्ग, ठीक है। जो मुगल कालीन समाज था वो तीन वर्ग में बटा हुआ था, उच्च, मध्य और निम्न में। उच्च वर्ग में सरदारों के बाद जमींदार का नाम था, या जमींदार का था, ठीक है। उच्च वर्ग में सरदार है, सरदार के बाद जो होंगे वो जमींदार होंगे, ठीक है, दूसरा लेवल का मानिए तो। यह बात अबुल फजल के ग्रंथ आईने ए अकबरी से पता चलता है। और ये जो बात है वो अबुल फजल जो है उनके जो उनके द्वारा लिखी गई ग्रंथ आईना ए अकबरी, उनसे ये बात पता चलता है, ठीक है। जमींदार के निम्न भूमिका थे, जमींदार की भूमिका निम्न थी, क्या क्या थी चलिए देखिए। पहला है कि जमींदार प्रायः समृद्ध होते थे, जो जमींदार थे वो ताकतवर होते थे, ठीक है, समृद्ध होते थे। उनकी विस्तृत व्यक्तिगत जमीन मिल्कियत कहलाती थी, और जो उनकी ज़मीन होती थी और फैला हुआ ज़मीन वो उनकी मिल्कियत कहलाती थी। इस ज़मीन पर ज़मींदार दिहाड़ी के मजदूर से काम कराता था, और ये जो ज़मीन उसकी मिल्कियत है उनके ऊपर ज़मींदार क्या होता था कि दिहाड़ी के मजदूरी मजदूर दर से काम करवाता था, मजदूर से काम करवाता था, ठीक है, हाजिरी देकर उससे काम करवाता था। दूसरा पॉइंट है कि ज़मींदार राज्य की ओर से अपने क्षेत्र के किसानों से कर वसूलता था, और ज़मींदार जो थे वो अपने राज्य की जिस राज्य के क्षेत्र है, जो राजा है उनके जिस क्षेत्र में पड़ते हैं वहाँ के किसानों से कर वसूला करता था, ठीक है। तो पॉइंट नंबर दो है कि उम्मीद में समझ में आ गया होगा। तो तीन देखते हैं हम लोग, जमींदारों को राजस्व वसूल वसूल करने के बदले कुल राजस्व का एक हिस्सा मिलता था। मतलब की बात यह है कि जो जमींदार थे, जो राजस्व जितने भी राजस्व का कलेक्शन करते थे उनका एक हिस्सा उनको दिया जाता था, ठीक है, एक हिस्सा उनका होता था। फिर यहाँ नेक्स्ट पॉइंट है कि अधिकांश जमींदार के पास अपनी सैनिक टुकड़ियाँ, घुड़सवार, तोपखाने एवं पैदल सिपाही होते थे। देखिए अधिकांश सिपाही थे, उनके पास अपना टुकड़ियाँ, अपना सैनिक, अपना तोपखाने और पैदल चलती हुई सिपाही होते थे। आईना ए अकबरी से पता चलता है कि जो आईने ए अकबरी है, आईना ए अकबरी उस किताब से पता चलता है कि भारत में ज़मींदारों की शक्ति देखें तो सभी ज़मींदार के पास कुल मिलाकर जितने भी ज़मींदार है, ठीक है, कुल ज़मींदार के पास आप लिख सकते हैं यहाँ पे, कुल ज़मींदार के पास जितने भी कुल ज़मींदार है उनके पास तीन लाख चौरासी हज़ार पाँच सौ अंठावन घुड़सवार थे, ठीक है।
बयालीस लाख सतहत्तर हज़ार संतावन पैदल सैनिक थे, अठारह सौ तिरसठ हाथियाँ, बयालीस सौ साठ तोपें एवं पैंतालीस सौ नावें थी। ठीक है, ये इस आईने अकबरी से पता चलता है। तो सभी जमींदार के पास कुल मिलाकर इतना ये सभी सैनिक, हथियार, टुकड़ियाँ सब चीज़ थे। ठीक है, फिर नेक्स्ट पॉइंट है कि जमींदार अपनी मिल्कियत की ज़मीन को बेच भी सकते थे, और जमींदार जो है अपनी मिल्कियत की ज़मीन, जो उनका ज़मीन है वो बेच सकता था। तो उम्मीद है कि ये आपको जो क्वेश्चन नंबर संतावन था ये समझ में आपको आ गया होगा। ठीक है, अगर समझ में आ गया तो वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए। चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर संतावन हम लोग देख लिया, अब अंठावन देखते हैं। तो देखिए, भारतीय संविधान के निर्माण के किन्हीं चार महत्वपूर्ण मुद्दे की व्याख्या कीजिए। तो ये क्वेश्चन आपका सेट नंबर वन में पूछा गया था। ठीक है, सेट नंबर वन जो आपका लास्ट पार्ट है उस वीडियो में इसको हम लोग डिस्कस किए थे। अगर आप नहीं देखे हैं तो सेट नंबर वन का लास्ट पार्ट जो है history का, उसमें जाके आप देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए इसका हम लोग और करके जो दिया हुआ क्वेश्चन उसको देख लेते हैं कि आज़ाद हिंद फौज पर एक टिप्पणी लिखें। तो चलिए आज़ाद हिंद फौज पर या I N A, ठीक है, इनके ऊपर एक हम लोग टिप्पणी लिखते हैं। तो आज़ाद हिंद फौज का गठन राजा महेंद्र प्रताप सिंह द्वारा 29 अक्टूबर 1915 को अफगानिस्तान में हुआ था। ठीक है, जो आज़ाद हिंद फौज का गठन जो हुआ था सबसे पहले किसने किया था? महेंद्र प्रताप, राजा महेंद्र प्रताप ने अफगानिस्तान में 29 अक्टूबर 1915 को। ठीक है, मूल रूप से उस वक्त यह आज़ाद हिंद सरकार की सेना थी और उस समय क्या था कि आज़ाद हिंद की ये सेना थी, उस सरकार की सेना थी जिसका लक्ष्य अंग्रेजों से लड़कर भारत को स्वतंत्र दिलाना था। और ये आज़ाद हिंद फौज जो है इनकी एक ही लक्ष्य था कि अंग्रेजों से लड़कर भारत को स्वतंत्रता दिलाना है। ठीक है, जब दक्षिण पूर्वी एशिया में जापान के सहयोग द्वारा नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने करीब चालीस हजार भारतीय स्त्री पुरुषों की प्रशिक्षित सेना का गठन शुरू किया और उसे भी आज़ाद हिंद फौज का नाम दिया। और क्या हुआ कि जो यहाँ पे नेताजी हमारे हैं, हमारा सुभाष चंद्र बोस है नहीं थे, ठीक है, उन्हें चार लगभग चालीस हज़ार भारतीय स्त्री और पुरुष की प्रशिक्षा दी, उसको शिक्षित किया और स, और उस एक सेना का गठन किया। उस सेना का नाम भी क्या दिया गया, आज़ाद हिंद फौज का नाम दिया गया। उन्होंने आज़ाद हिंद फौज का सर्वोच्च कमांडर नियुक्त किया गया और सुभाष चंद्र बोस जी को सुबह।
आज़ाद हिंद फौज का सबसे बड़े कमांडर के रूप में नियुक्त किया गया और हाथों में इसकी कमान सौंप दी। और ये आज़ाद हिंद फौज के कमान सुभाष चंद्र बोस के हाथों में सौंप दिया गया। ठीक है, फिर आगे देखते हैं कि द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान, आप यहीं तक भी लिख सकते हैं, आगे आप इसमें बढ़ा भी सकते हैं कि द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान सन 1943 में जापान की सहायता से टोक्यो में रास बिहारी बोस ने भारत को अंग्रेजों के कब्जे से स्वतंत्र स्वतंत्र करने के लिए आज़ाद हिंद फौज या इंडियन नेशनल आर्मी, जिसको हम लोग आई एन ए, ठीक है, आपका क्वेश्चन में लिखा होगा ब्रैकेट में I N A, Indian National Army का आर्मी का नाम नामक शस्त्र सेना का संगठन किया। ठीक है, तो फिर आगे इस सेना के गठन में कैप्टन मोहन सिंह, ठीक है, रास बिहारी बोस एवं निरंजन सिंह गिल ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। ठीक है, तो उम्मीद है कि आज़ाद हिंद फौज के बारे में आपको जहाँ तक जानकारी मिला है समझ में आ ही गया होगा। ठीक है, और चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर लास्ट देखते हैं इस वीडियो का। उनसठ नंबर क्वेश्चन, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में महात्मा गांधी के भूमिका का वर्णन करें। तो चलिए महात्मा गांधी जी के भूमिका का वर्णन हम लोग करते हैं। तो भारत के स्वतंत्रता संघर्ष में जितना योगदान गांधी जी का था, निश्चित रूप से किसी अन्य भारतीय का नहीं था। भारत को स्वतंत्र करने में जितना योगदान गांधी जी ने दिया है, उतना भारत के किसी अन्य लोगों ने नहीं दिया होगा। ठीक है, यदि गांधी जी को स्वाधीनता संघर्ष की धुरी कहा जाए तो कोई अति अतिशयोक्ति ना होगी। सन 1919 से सन 1947 तक भारत की राजनीति पर इस प्रकार छाए रहे कि बहुत से इतिहासकार ने इस काल को गांधी युग का नाम दिया। गांधी जी 1919 से लेकर 1947 तक राजनीतिक के क्षेत्र में इस तरह से छाए रहे कि बहुत सारे इतिहासकार ने क्या कहा कि जो ये काल चल रहा है, ये युग चल रहा है, ये गांधी युग का नाम दे दिया गया। देश के स्वतंत्रता संग्राम में सक्रिय भाग लेते हुए उन्होंने अन्य नेताओं का मार्गदर्शन भी किया और देश के जो है, देश के आ, स्वतंत्रता संग्राम में सक्रिय होने के बावजूद भी अन्य नेताओं को ये मार्गदर्शन देते रहे। उन्होंने अहिंसा की नीति अपनाकर शांतिपूर्ण ढंग से सम्राट ब्रिटिश सरकार या फिर अंग्रेज सरकार या सरकार को झुका दिया। जो बड़े विश्वव्यापी या फिर आप कह सकते हैं कि ताकतवर सरकार ब्रिटिश सरकार को झुका दिया। गांधी जी ने असहयोग आंदोलन, सत्याग्रह आंदोलन, सविनय आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, स्वदेशी आंदोलन आदि बड़े शांतिपूर्ण ढंग से चलाए। ठीक है, ये सब आंदोलन बहुत शांतिपूर्ण ढंग से चलाया। हिंदू मुस्लिम एकता को कायम रखने के लिए भरकस प्रयत्न किए, जिससे अंग्रेज की फूट डालो और शासन करो की नीति सफल नहीं हो सकी। ठीक है, फिर आगे है कि गांधी जी ने अपने देश के लिए तन मन धन सर्वस्व न्योछावर कर दिया। सब चीज़ गांधी जी ने देश के लिए छोड़ दिया। ठीक है, बलिदान कर दिया। वे देश को आज़ादी के लिए कई बार जेल, देश की आज़ादी के लिए कई बार वो जेल भी गए, मार भी खाए, लाठी भी खाए। ठीक है, और दांडी यात्रा के समय अपने सहयोगियों से बड़े जोर से कहा था, दांडी यात्रा जिस समय कर रहा था अपने सहयोगियों से बड़े जोर से कहा था, क्या कहा था कि हम मातृभूमि के सैनिक हैं, आज़ादी के मतवाले हैं, बल देवी पर हंस हंस करके निजी शीश, निज शीश चढ़ाने वाले हैं। ठीक है, तो ये श्लोक जो है अच्छे तरीके से आप लोग लिख लीजिएगा, और अगर ये लिखने के लिए मिले तो इसको आप ज़रूर लिखिएगा। सॉरी, माफ़ कीजिएगा, आपको दिखा नहीं, तो एक बार आप देख लीजिए। ये श्लोक जो है आपका ज़रूर आप एक बार लिखिएगा। ठीक है, तो ये जो था क्वेश्चन नंबर उनसठ। ठीक है, तो ये history आपका ख़त्म हो गया। ठीक है, history का टोटल solution करवा दिए हैं। अगर आप नहीं देखे हैं तो आ, ये history set 2 का प्लेलिस्ट क्रिएट कर दिया गया, उसमें सभी वीडियो डाला हुआ है, जाके वहाँ से आप देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए फिर हम लोग मिलते हैं अगले सब्जेक्ट का नेक्स्ट वीडियो लेकर। तब तक आपसे हम अलविदा लेते हैं। अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को दबा लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए। फिर मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। जय हिंद।